पास्ट फिल्म चार औरतों के खटे मीठे अनुभवों पे आधारित है फिल्म की डारेक्टर है लीना यादव जिन्होंने उसे एक छोटे से गाउं उझास में सेट किया है फिल्म अभी तक सिर्फ गलत कारणों के कारण चर्चा में रही है लेकिन आज हम बताएंगे आपको पाच सही कारण पास्ट देखने के लिए फिल्म आधारित है चार औरतों पे रानी, बिजली, लज्जो और जानकी जिनका किरदार निभा रही है तनिष्ठा चाटर जी, रादिका आप्टे, सुर्वीन चावला और लहर खान ये इस फिल्म में बाल बिबा, गरेलू हिंसा, गरेबी और रेप से जूचती हुई नजर आएंगे लेकिन फिर भी इन में जिन्दगी जीने की प्यास है ये पैसे ही कठे कर रही है ताकि वो एक टीवी सेट खरीद पाए जो कि उन्हें इस गाउं से बाहर, बाहरी दुनिया से जोड सके चारो ही अभिनेत्रियों ने बहतरीन काम किया है तनिष्ठा एक विद्वा का रोल निभा रही है रादी का एक बांच हैं लेकिन अपने पती से स्विकारता चाहती है सुर्वीन एक डांसर हैं जो कि ये जिन्दगी पीछे छोड़के एक नई जिन्दगी शुरू करना चाहती है पर ऐसा करने में असफल है ये अभिनेत्या पाश्ट में जिन्दगी, प्यार और सेक्स के बारे में बात करती हुई नजर आएंगी और पाश्ट में ये अपनी ही सीमाओं को तोड़ने के लिए खुद से ही लड़ती हुई नजर आएंगी हम शेहरों में रहने वालों को लगता है कि सच्चे महिला सशक्ती करन की शुरूआत शेहरों में होती है पर ऐसा नहीं, इसके बीच असलियत में गाउं में वोय जाते हैं जो कि हमें इस फिल्म में देखने को मिलेगा टारेक्टर लीना यादव ने इस फिल्म में एक तरफ उम्मीद और एक तरफ जग्दो जहद को दिखाने की उम्दा कोशिश की है ये फिल्म भारती सोसाइटी के दोगलेपन को दर्शाती है एक तरफ हम देवियों की पूजा करते हैं, उन्हें मंदिर में रखते हैं पर यही बात जब महिलाओं की आती हैं, तो या तो उनका शोशिण करते हैं या उनके साथ बुरा भेवार करते हैं और अब आते हैं हम इस फिल्म को देखने के गलत रीजन की तरफ इस फिल्म का एक सेक्सीन जिसमें आदिर हुसेन और रादिका आप्टे हैं वो लीक हो गया और उसके बाद उसे पॉन की तरह भी बेचा जा रहा था एक फिल्म जो कि महिला सशक्तिकरन के लिए बात कर रही है इससे बड़ा कटाक्ष उसके लिए और क्या हो सकता है